Friends, welcome to our channel Mathuniverse28। और आज की वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे five important examples related to topological space. Okay, पिछली कुछ वीडियोस में हम इन कॉन्सेप्ट पर डिस्कशन कर चुके हैं और आज हम आपके कॉन्सेप्ट को अच्छे से क्लियर करने के लिए करेंगे फाइव Important एग्जाम्पल्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट। तो सबसे पहले एग्जाम्पल है यहाँ पर जैसे दिया हुआ है let x is equal to A B C। हमारे पास कोई भी सेट ए बी सी एक सेट है जिसमें T one and T one phi x A A B and T two is equal to phi x A B C। हमने दो topologies डिफाइन की। हमने क्या फाइंड करना है? Find the smallest topology containing T one and T two. ऐसी स्मॉलेस्ट छोटी से छोटी topology फाइंड करनी है जिसमें दोनों topologies T one and T two आ रही हों and largest topology contained in T one and T two. और लार्जेस्ट ऐसे बड़ी से बड़ी topology फाइंड करनी है जो कि टी वन में भी आ रही हो और टी टू में भी आ रही हो। ठीक है, तो चलिए सोल्यूशन कैसे करते हैं इसका। The topologies on the set X which contain both T one and T two are. ऐसी topologies जो, जिसमें टी टू भी आ रहा हो, टी टू भी आ, टी वन भी आ रहा हो, टी टू भी आ रहा हो। जैसे इस एग्जाम्पल में देख स-, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं जिसमें टी वन भी आ रहा है और टी टू भी आ रहा है। हमने ऐसी टी थ्री topology फाइंड करनी है। ओके, लेकिन ये स्मॉलेस्ट होनी चाहिए। तो कैसे करेंगे? हमने एक topology बनाई टी थ्री जिसमें फाइव एक्स ये सभी एलिमेंट्स टी वन के भी आ रहे हैं, टी टू के भी आ रहे हैं, लेकिन हमें पता है topology बनने के लिए उनकी इंटरसेक्शन करके जो मेंबर्स आते हैं वो भी इस topology में, नई topology में आने चाहिए। तो हमने क्या किया, A B intersection B C, इनकी इंटरसेक्शन ली तो बी आया जो कि इस इनमें से किसी में भी इंक्लूड नहीं था, तो हमने इस बी को भी यहाँ पर इंक्लूड कर दिया। ओके, और हमें पता है कि डिस्क्रीट topology कौन सी होती है जो कि पूरा का पूरा पावर सेट होता है किसी सेट एक्स का, तो उसे हम बोलते हैं डिस्क्रीट topology. तो डिस्क्रीट topology यहाँ पर लिखी है phi x A B C A B A C B C. Okay, तो therefore the smallest topology containing T one and T two, तो सबसे छोटी topology जिसमें T one and T two आ रहा है वो कौन सी होगी? इन दोनों की इंटरसेक्शन टी थ्री जो हमने नई topology बनाई जिसमें दोनों T one and T two आ रहे हैं वो एंड डिस्क्रीट topology के साथ उसकी इंटरसेक्शन, तो क्या आया वो हमारे पास टी थ्री ही आ रहा है। तो हमारे पास ये phi x A B A B and B C ये नई topology बन गई, इसे हम बोलेंगे smallest topology containing T one and T two. तो अब बात करते हैं हम लार्जेस्ट topology की contained T one and T two.
ठीक है, ऐसी topology जिसमें जो T1 में भी आ रही हो T2 में भी आ रही हो। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हम T1 and T2 की इंटरसेक्शन कर देंगे। तो हमारे पास कौन सी बनी, फाई एक्स एंड ए। इसमें तीन ही एलिमेंट्स, तीन ही मेंबर्स कॉमन आ रही हैं और ये लार्जेस्ट topology होगी contained in T1 and T2। तो ये थी हमारी फर्स्ट एग्जांपल। तो चलिए मूव करते हैं सेकंड एग्जांपल की ओर। तो ये है हमारे पास सेकंड एग्जांपल। इसमें क्या है, हमारे पास कोई सेट है, कोई भी सेट है और ए उसका कोई सबसेट है एक्स का। Then show करना है हमें ये फोर एलिमेंट है जो कलेक्शन टी में phi X A and A complement, ये हमेशा एक topology फॉर्म करेगा। तो कैसे प्रूफ करते हैं इसको? प्रूफ करने से पहले हम एक छोटा सेट लेके, छोटा एक्स मीन्स जिसमें फाइव एलिमेंट है A B C D E, ये वाला सेट लेके समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो एक्स क्या है A B C D E and T क्या है phi X A B C and D E. Okay, A B C कोई ए है, मान लीजिए ये ए ए बी सी मान लिया और इसका कॉम्प्लीमेंट डी ई। ओके, तो देखते हैं कि ये एक topology फॉर्म करेगा। This is a topology, ये topology है क्योंकि फाइव भी इसमें आ रहा है, एक्स भी इसमें आ रहा है, कोई ए बी सी इसमें, सॉरी यूनियन करें हम दो मेंबर्स की, नहीं इन्फिनाइट मेंबर्स की, ओके, तो वो भी इसमें आना चाहिए। तो क्या करेंगे हम, ए बी सी और डी ई की यूनियन करें, बाकी सबकी यूनियन तो हमें पता है कि इसमें आ जाएगी टी कलेक्शन में, लेकिन यदि हम इन दो मेंबर्स की यूनियन करें तो हमारे पास एक्स सेट ही बनेगा, पूरा का पूरा सेट एक्स ही बन जाएगा। ऑल्सो यदि हम इंटरसेक्शन लें इन दोनों मेंबर्स की तो हमारे पास फाइव बन जाएगा जो कि टी में आ रहा है। तो हमें देखने को मिल रहा है कि ये तो एक topology फॉर्म कर रहा है। अब जनरल में कैसे प्रूफ करें, now let us proof, ये वाली topology प्रूफ करते हैं। फाइव भी इसमें है, एक्स भी इसमें है, union of A and A complement. अब देखिए ए और ए कॉम्प्लीमेंट की यदि हम यूनियन करें तो पूरा का पूरा सेट एक्स बन जाएगा जो कि टी में ही है। यदि हम इंटरसेक्शन करें ए और ए कॉम्प्लीमेंट की, वो फाई आएगी जो भी, जो कि ऑब्वियसली है आ, इस टी में बिलोंग कर रही है। तो हम कह सकते हैं कि जब भी हमारे पास कोई सेट है उसका कोई सबसेट ए है, ठीक है, तो इस तरह के चार एलिमेंट्स वाली कलेक्शन हमेशा एक topology फॉर्म करेगी। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट एग्जांपल, एग्जांपल नंबर थ्री। इसमें क्या पूछा गया है, इसमें पूछा गया है let T be a topology on a set X consisting of four sets. ये भी कोई सेट पर एक topology है जिसमें कौन कौन से X, phi, A and B ये मेंबर्स हैं। तो हमने क्या चेक करना है, where A and B are non empty distinct proper subsets of X. Okay, A and B है जो नॉन एम्प्टी है सबसे पहली बात, ठीक है। दूसरी बात है डिस्टिंक्ट है, अलग अलग हैं। तीसरी बात है कि प्रॉपर सबसेट हैं, कहने का मतलब है कि ये एक्स नहीं हो सकता, पूरा का पूरा सेट एक्स का जो पावर सेट है वो नहीं है, ठीक है, प्रॉपर सबसेट है।
What condition must A and B satisfy, कौन सी कंडीशन ए और बी की सेटिस्फाई करेगी। ओके, ये एक topology है, topology है तो कौन सी कंडीशंस ए और बी के पास होगी, ये हमने चेक करना है। उसके बाद क्या पूछा गया है, सेकंड क्वेश्चन है ये, also find, also list all topologies on X. जो एक ए बी सी ऐसा सेट लिया, इसकी हमने सभी topologies बनानी है जिसमें सिर्फ और सिर्फ फोर मेंबर्स आ रहे हों। सबसे पहले हम करते हैं ये ऊपर वाला part solution. Since A intersection B, क्योंकि हमने यहाँ पर हमको टी topology दी है, तो since A intersection B must also belong to T, तो topology है तो इंटरसेक्शन तो टी में बिलोंग करेगी ही। तो कैसे A intersection B must belongs to T, there are two possibility, हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज बनेंगी। कौन कौन सी, यदि इनकी इंटरसेक्शन फाइव हुई, मतलब ये दोनों सेट अलग अलग हैं, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है, A intersection B is equal to phi है, तो क्या होगा, then A union B can not be A और बी, तो यूनियन है जो ए भी नहीं हो सकती और बी भी नहीं हो सकती। तो अब हमारे पास क्या होगा, हेंस ए यूनियन बी है जो एक्स के इक्वल आ जाएगी, ठीक है। Thus the class A B, जो इन दो मेंबर्स की क्लास है, ये पार्टीशन एक्स हो जाएगी, क्योंकि हमने सेट थ्योरी में भी पढ़ा था पार्टीशन में, ये पार्टीशन क्या होती है, यदि कोई सेट है उसके दो सबसेट हैं, यदि हम यूनियन करें तो पूरा का पूरा सेट बन जाता है और इंटरसेक्शन करें तो उसमें कुछ भी कॉमन नहीं आता। उसी तरह यहाँ पर हो रहा है। अब केस सेकंड क्या है, केस सेकंड है यदि इनकी इंटरसेक्शन में या तो ए इक्वल आया, ए के इक्वल है, यदि ये, ये बी के ए इंटरसेक्शन बी है जो बी के इक्वल है, तब क्या होगा। इन दोनों केसों में one of the sets is a subsets of the other, ठीक है, ये एक दूसरे का सबसेट होगी। And the member of T are totally ordered by inclusion, कहने का मतलब कि ये एक दूसरे में कोई ना कोई सेट ए और बी में से इंक्लूड हो रहा होगा। कहने का मतलब ए या तो बी का सबसेट होगा या बी ए का सबसेट होगा। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है phi is a subset of A, A subset of B, A is a subset of B, and similarly जब बी ए का सबसेट होगा। तो हमने फाइंड कर ली हैं ये कंडीशंस जो कि ए और बी के लिए होनी चाहिए यदि ये एक topology है जिसमें ये वाले एलिमेंट्स है तो। ओके, पहली कंडीशन तो हमारे पास है ये वाली, सेकंड आया केस ये वाला। ओके, अब हम फाइंड करते हैं x is equal to A B C के लिए, ठीक है, जिसमें फोर मेंबर्स हैं, ऐसी topologies कौन कौन सी बन सकती हैं, तो चलिए देखते हैं। तो इसमें केस फर्स्ट है, यदि A B is a partition of X, partition है तो ऐसे एलिमेंट्स हमको ढूंढने हैं, इनकी इंटरसेक्शन तो फाई आए लेकिन यूनियन करने पर पूरा का पूरा सेट एक्स ही बन जाए। तो कौन कौन सी topologies बन सकती है, टी वन जिसमें ए और बी सी, क्योंकि इनकी इंटरसेक्शन करेंगे तो फाई आएगा और यूनियन करेंगे यूनियन करेंगे तो पूरा का पूरा सेट एक्स ही आ जाएगा। ये तीनों की तीनों टोपोलॉजीज ऐसी हमारे पास बन जाएंगी। ओके, तो केस सेकंड क्या है? केस सेकंड यहाँ पर कहा था हमने कोई ना कोई एक दूसरे का सबसेट होगा, ऐसे हमने सेट्स चूज करनी है। तो हमने कैसे सेट्स चूज किए? टी फोर जैसे X phi A and A B, यहाँ पर ए है जो सेट वो सबसेट है ए बी का। ओके, ए है जो ए सी का सबसेट है, बी है बी सी का सबसेट। ऐसे हमने यहाँ पर सेट और मेंबर चूज कर लिए। ठीक है, तो हमारे पास ये नाइन टोपोलॉजीज बन जाएंगी जिसमें फोर एलिमेंट्स होंगे। ये भी काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल था। तो चलिए अब मूव करते हैं एक नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ, एग्जाम्पल नंबर फोर। एग्जाम्पल नंबर फोर क्या कह रही है? ये कह रही है कि F X to Y be a function from a non empty set X into a topological space Y. ठीक है, कोई फंक्शन वाली एग्जांपल है ये। Then prove that F inverse G, जो ये एफ इनवर्स जी है जहाँ पर जी है जो टी में से आ रहे हैं, is a topology on X, ये एक topology फॉर्म करेगा, ये हमने प्रूफ करना है। ठीक है, कैसे प्रूफ करेंगे चलिए देखते हैं। यहाँ पर जो जी है ये कर्सिव जी बोल सकते हैं हम इसको, जी हमने इस कलेक्शन को मान लिया जिसमें एफ इनवर्स जी आ रहा है। ओके, तो हमने चार प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करवा के देखनी है, कौन कौन सी? एक तो फाई होना चाहिए इस टी में, एक एक्स होना चाहिए, एक आर्बिट्रेरी यूनियन होनी चाहिए और एक फाइनाइट इंटरसेक्शन होनी चाहिए। तो कैसे? तो फाई है जो इसमें लाइक करेगा। ओके, जैसे phi is equal to F inverse phi belongs to G as phi belongs to T, so phi belongs to G. Okay, also x is equal to f inverse y belongs to G as y belongs to G, so x belongs to G. तो हमने फाई और एक्स को तो देख लिया, ये जी सेट में से ही आ रहे हैं, जी कलेक्शन में से ही आ रहे हैं। तीसरी बात क्या की है हमने, let A alpha alpha belongs to index set be arbitrary family of members of T. ठीक है, इन सेट जी के मेंबर्स की एक ने हमने फैमिली उठा ली। अब हमने प्रूफ करना है कि इनकी यूनियन भी इसमें जी में लाई करेगी। तो कैसे? तो यूनियन यदि फाई और एक्स हुई तो ऑब्वियस है क्योंकि इसमें फाई और एक्स तो आ ही रहे हैं। ठीक है, तो ये जी में लाई कर जाएगी। यदि ये एक्स नहीं हुई तो क्या होगा, हमने एक मेंबर उठाया जो जी में है, तो हमने ये डेफिनेशन लगाई, there exist G alpha belongs to T such that A alpha is equal to F inverse G alpha. Okay, and अब हम यूनियन लेने चले हैं, यूनियन लेंगे alpha belongs to index set A alpha, तो क्या आएगा यूनियन, क्योंकि ए अल्फा तो हमने एफ इनवर्स जी अल्फा मान लिया, तो हमने यहाँ पर पुट कर दिया, पुट कर दिया तो एफ इनवर्स को ऐसे बाहर लिख सकते हैं, union of alpha belongs to this G alpha. Okay, तो ये किसके इक्वल आ गया, एफ इनवर्स जी के, जहाँ पर जी क्या है, जी है जो union of this alpha belongs to index set G alpha के। ओके, तो ये तो टी में था, तो हमें, हमको पता है ये टी में हो गया तो इनकी यूनियन है जो जी में लाई कर जाएगी। अब हमने प्रूफ करना है इंटरसेक्शन, फाइनाइट इंटरसेक्शन के बारे में। यदि हमने दो मेंबर्स लिए A one and A two be two members of G, यदि इनकी इंटरसेक्शन फाइव एक्स हुई तो ऑब्वियस है ये जी में लाई करेगा। यदि फाइव एक्स नहीं हुई तो क्या होगा, तो हमने दो मेंबर्स उठाए और डेफिनेशन लगाने पर हमें ये मिलेगा A one is equal to F inverse G one and A two is equal to F inverse G two. Okay, also A one intersection A two is equal to F inverse G one intersection F inverse G two, F inverse G one intersection G two and F inverse G three, जहाँ पर जी थ्री क्या है, जी वन और जी टू की इंटरसेक्शन जो कि टी में लाई कर रही है, तो ये A one intersection A two है जो, जो जी में लाई कर जाएगी। Hence G is a topology on X. तो हमारे पास ये एक topology फॉर्म करेगी। ये थी हमारी एग्जाम्पल फोर जिसमें फंक्शंस के रिलेटेड हमने एक topology की एग्जाम्पल की। अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल नंबर फाइव की, जिसमें हम बात करेंगे सेट ऑफ रियल नंबर्स की। ठीक है, यदि हमारे पास कोई सेट ऑफ रियल नंबर्स है तो वो T one, T two and three, T three, ये तीन टोपोलॉजीज सॉरी कलेक्शन दी हुई हैं, ये टोपोलॉजीज बनेंगी। आप इसको खुद से चेक कर सकते हैं। Finite segment, final segment topology and initial segment topology वाली वीडियो में हमने इस तरह की topology का प्रूफ किया है और यूजुअल topology में भी इसका प्रूफ किया हुआ है। आप उनकी हेल्प से इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। यदि आपको फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट बॉक्स में बताइए, हम इसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे। तो ये थी एग्जाम्पल नंबर फाइव। तो आज की वीडियो में हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइव एग्जाम्पल की डिस्कशन की टोपोलॉजिकल स्पेसिस से रिलेटेड। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए जिनके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो सकती है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। So thank you so much.